दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा whatsapp में किसी भी chat को, किसी भी ग्रुप को hide kaise करते हैं, कैसे छुपाते हैं। अगर आप whatsapp में अपनी प्राइवेट chat को hide करना चाहते हैं तो बिना किसी ऐप के आप chat hide कर सकते हैं। किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आपने whatsapp के अंदर किसी chat को, किसी ग्रुप को hide किया है। तो ये कैसे होगा? सबसे पहले आपको अपने whatsapp को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद जो chat आप hide करना चाहते हैं उसे आपको सिलेक्ट करना है कुछ इस तरह से। अगर आप ग्रुप hide करना चाहते हैं तो आपको ग्रुप को भी सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर दो chat मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर ली और यहाँ पर मैं ग्रुप को भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। तीन chat यहाँ पर मैंने सिलेक्ट कर ली है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा लॉक चैट्स। लॉक चैट्स मतलब दोस्तों chat जो है वो hide भी हो जाएगी और लॉक भी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है, लॉक चैट्स पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल का जो स्क्रीन लॉक है वो आ जाएगा। अब यहाँ पर आप पासवर्ड भी डाल सकते हैं, यहाँ पर आप फिंगरप्रिंट भी कंफर्म कर सकते हैं। जैसे ही मैंने यहाँ पर फिंगरप्रिंट को कंफर्म किया तो आप देखेंगे यहाँ पर chat hide हो गई है, दिखाई नहीं दे रही है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ से whatsapp को मैं बंद करता हूँ तो दोबारा ओपन करता हूं तो आप यहां पर देखेंगे जो chat को हमने hide किया है वो यहां पर दिखाई नहीं दे रही है। आलिया और सल्लू की chat यहां पर hide हो गई है। अब hide की हुई chat अगर आप देखना चाहते हैं तो whatsapp की स्क्रीन पर आपको स्वाइप डाउन करना है, तो आपको यहां पर लॉकेट चैट्स का ऑप्शन दिखाई देगा। और ये लॉकेट चैट्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसका मतलब आपने whatsapp में कोई chat या कोई ग्रुप को hide किया हुआ है, तो आप इसे यहाँ से लॉकेट chat को भी hide कर सकते हैं, यहाँ से आप इसे भी हटा सकते हैं, वो भी मैं आगे आपको बताऊंगा, ठीक है। तो जो chat आपने hide की है अगर आपको उसे देखना है तो आपको यहाँ पर लॉकेट chat पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको लॉक को अनलॉक कर लेना है। तो जो भी chat आपने hide की है यहाँ से आप उसे देख सकते हैं, मैसेज वगैरह कर सकते हैं। और किसी chat को अगर आपको अनहाइड करना है तो कैसे करेंगे, आपको chat को सिलेक्ट करना है, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको अनलॉक chat पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको अपना फिंगरप्रिंट लॉक जो है वो कंफर्म कर देना है, तो chat जो है वो अनहाइड हो जाएगी, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आप लॉकेट chat को ही hide करना चाहते हैं यहाँ से तो कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पर लॉकेट चैट्स पर क्लिक करना है, लॉक को अनलॉक कर लेना है, आपकी chat दिखाई देगी जो आपने hide की है। अब यहाँ पर ऊपर में आपको थ्री डॉट मिलेंगे, आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी, chat लॉक सेटिंग्स, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी Hide लॉकेट चैट्स, ये सेटिंग आपको ऑन करना है। इसके बाद नीचे क्रिएट secret code पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना एक कोड क्रिएट कर लेना है। जो भी कोड आप यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं उसे आपको कहीं पर लिख कर रख लेना है। अगर आप कोड भूल जाएंगे तो फिर दोस्तों क्या होगा, जो chat आपने hide की है उसके अंदर जितनी भी चैट्स है, फोटोज, वीडियोस है, वो डिलीट हो जाएंगे। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर कोड टाइप करने के बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है।
फिर से कोड को एक बार यहाँ पर कंफर्म करके डन कर देना है तो सेटिंग ऑन हो जाएगी। सेटिंग ऑन हो गई। अब यहाँ से बैक आते हैं तो आप देखेंगे लॉकेट chat भी यहाँ से hide हो गया है। मैं स्वाइप डाउन कर रहा हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर लॉकेट chat वाला ऑप्शन यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इस तरह से दोस्तों आप whatsapp के अंदर अपनी प्राइवेट chat और प्राइवेट ग्रुप को hide कर सकते हैं, किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने chat hide कर रखी है। ठीक है, अब बात करते हैं जो chat आपने hide की है उसे अगर आपको देखना है तो कैसे देखेंगे। तो आपको यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करना है, जो कोड आपने सेट किया था वो कोड आपको यहाँ पर डायल करना है, तो आपको यहाँ पर लॉकेट चैट्स का ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर कोई गलत कोड डालेंगे तो यहाँ पर आपको लॉकेट chat का ऑप्शन नहीं मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लॉकेट चैट्स पर आप क्लिक करेंगे तो लॉक की हुई chat आपको यहाँ पर दिखाई देगी। इस तरह से दोस्तों आप लॉकेट chat के अंदर hide की हुई chat को देख सकते हैं। अब बात करते हैं अगर आप कोड भूल गए तो फिर आप क्या करेंगे, जो chat आपने hide कर रखी है उसे आप बाहर कैसे निकालेंगे। यहाँ पर मैंने chat को hide कर रखा है, ठीक है, दो chat है, लेकिन यहाँ पर मैं लॉक भूल गया हूँ। ठीक है, मान लीजिए यहाँ पर मैं लॉक भूल गया हूँ, गलत कोड डाल रहा हूँ तो chat तो नहीं मिलेगी, तो फिर लॉकेट chat से chat को बाहर कैसे निकालेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको प्राइवेसी पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको नीचे आना है तो यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी chat लॉक, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा unlock and clear locked chats, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा अनलॉक एंड क्लियर, इस पर क्लिक करने से दोस्तों क्या होगा, लॉकेट chat से आपकी hide की हुई chat बाहर आ जाएगी, लेकिन उसके अंदर जो भी चैट्स थी, मीडिया फाइल थी, वो सभी डिलीट हो जाएगी। मैं आपको दिखा देता हूं, यहाँ पर अनलॉक एंड क्लियर पर मैंने क्लिक किया, आपके मोबाइल का स्क्रीन लॉक आ जाएगा। यहाँ पर आप अपना लॉक भी डाल सकते हैं, फिंगरप्रिंट का भी यूज़ कर सकते हैं। ओके कर देना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे हमारी जो chat है वो बाहर आ गई है और जो chat है वो डिलीट हो गई है। यहाँ से बैक आते हैं, बैक आते हैं तो आप देखेंगे ग्रुप को hide किया था मैंने, उसके अंदर सारी chat डिलीट हो गई और यहाँ पर chat है ये भी डिलीट हो गई। तो अगर आप लॉक भूल जाते हैं तो फिर दोस्तों आपको यहाँ पर काफ़ी दिक्कत हो जाएगी। एक बात का आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर दोस्तों आपको लॉक को भूलना नहीं है, ठीक है। अगर दोस्तों आप whatsapp की डिलीट हुई chat को वापस लाना चाहते हैं whatsapp बैकअप को रिस्टोर करके, तो फिर आप ये वाला वीडियो ज़रूर देखना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना।